स्वागत है आप सभी का Nishant ज्ञान चैनल पे। मैं नितिन उपाध्याय आपका स्वागत करता हूँ। उत्तर प्रदेश स्पेशल की जो मेरी वीडियो सीरीज़ चल रही है, उस वीडियो सीरीज़ का यह पाँचवा वीडियो होगा। इसमें जो है उत्तर प्रदेश के प्रमुख पक्षी विहार के बारे में आपके सामने चर्चा करूँगा। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि यदि आप चैनल पर नए हैं, चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबा लीजिए। तो अधिक देरी न करते हुए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। उत्तर प्रदेश के प्रमुख पक्षी विहार की इसमें चर्चा की जाएगी। उत्तर प्रदेश में 11 प्रमुख पक्षी विहार हैं। कितने प्रमुख पक्षी विहार हैं? 11। तो पहली स्लाइड पर आते हैं। पहली स्लाइड पर है सबसे पहला पक्षी विहार नवाबगंज पक्षी विहार। नवाबगंज पक्षी विहार। तो नवाबगंज पक्षी विहार जो है दो दशमलव पाँच वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। दो दशमलव पाँच जो लिखा गया है इतने वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। नवाबगंज पक्षी विहार जो है उन्नाव में है और इसका निर्माण जो है उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में। आगे चर्चा करते हैं लाख बहोस पक्षी विहार। <coughs> सॉरी, लाख बहोस पक्षी विहार जो है अस्सी दशमलव तीन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और यह कन्नौज में है। कहाँ है? कन्नौज में है उन्नीस सौ अट्ठासी में। अगर मैं पहले बोल दिया हूँ कन्नौज तो सॉरी उसके लिए। नवाबगंज पक्षी विहार जो है उन्नाव में है, ठीक है। तो आगे है सैंडी पक्षी विहार। तो सैंडी पक्षी विहार जो है तीन वर्ग किलोमीटर में है और यह कहाँ है? हरदोई में है। कहाँ है? हरदोई में, हरदोई में, हरदोई में है और 1990 में इसका निर्माण किया गया था। सैंडी पक्षी विहार 1990 में। आगे है बखीरा पक्षी विहार। बखीरा पक्षी विहार जो है अट्ठाईस दशमलव नौ चार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और बखीरा पक्षी विहार जो है संत कबीर नगर में है, ठीक है। अगली स्लाइड पर चलते हैं। अगली स्लाइड पर है ओखला पक्षी विहार। ओखला पक्षी विहार जो है, ओखला पक्षी विहार गाजियाबाद व गौतम बुद्ध नगर में है। गाजियाबाद व गौतम बुद्ध नगर में है। चार वर्ग किलोमीटर में ओखला पक्षी विहार फैला हुआ है और इसका निर्माण जो है 1990 में हुआ था। कब हुआ था? 1990 में हुआ था, ठीक है। आगे है समनपुर पक्षी विहार। समन पक्षी विहार, समन पक्षी विहार, समन पक्षी विहार जो है पाँच दशमलव दो छः वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और यह जो है मैनपुरी में है। कहाँ है? मैनपुरी में। समन पक्षी विहार मैनपुरी में है, ठीक है। आ, आगे चर्चा करता हूँ विजय सागर पक्षी विहार। विजय सागर पक्षी विहार जो दो दशमलव छः दो लिखा गया है तो वर्ग किलोमीटर उसका क्षेत्रफल लिखा गया है। विजय सागर पक्षी विहार जो है दो दशमलव छः दो किलोमीटर में फैला हुआ है। यह जो है महोबा और हमीरपुर दोनों जिलों में है और इसका निर्माण जो है उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ नब्बे में, ठीक है।
आगे है पटना पक्षी विहार। देखिए, पटना पक्षी विहार में लोग गलती कर देते हैं। पटना पक्षी विहार को लोग गलती ये करते हैं तो सोचते हैं कि <coughs> बिहार में है, लेकिन नहीं, पटना पक्षी विहार जो है एटा में है, ठीक है। तो आप लोग गलती मत करिएगा, पटना पक्षी विहार एटा में है, 1990 में इसका निर्माण हुआ था। अगली स्लाइड पर चलते हैं। <coughs> सुरहा ताल पक्षी विहार, सुरहा ताल पक्षी विहार, सुरहा ताल पक्षी विहार जो है चौंतीस दशमलव एक तीन वर्ग किलोमीटर में है और इसका निर्माण जो है बलिया में उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, ठीक है, बलिया में उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। आगे है भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार। तो भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार जो है बेती कुंडा प्रतापगढ़ में है। कहाँ है? बेटी बेती कुंडा प्रतापगढ़ में है। इसका निर्माण जो है 2003 में हुआ था। इम्पॉर्टेंट है भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार। आगे है सूर सरोवर पक्षी विहार। ये जो सूर सरोवर पक्षी विहार है ये है चार दशमलव एक तीन किलो, चार दशमलव एक जीरो वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। सूर, सूर सरोवर पक्षी विहार आगरा में है। इसका निर्माण जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। <coughs> ठीक। राज्य का जो प्रथम पक्षी विहार था, राज्य का प्रथम पक्षी विहार जो है, जो था वो था नवाबगंज पक्षी विहार। नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव वाला जो पक्षी विहार था वो राज्य का प्रथम पक्षी विहार था। अगली स्लाइड पर चलते हैं। एटा का, एटा के पटना पक्षी विहार को घोषित किया गया है। एटा के जो पटना पक्षी विहार है उसे रिजर्व घोषित किया गया है। क्या घोषित किया गया है? रिजर्व। और राज्य का सबसे बड़ा पक्षी विहार जो है वो है लाख बहोस पक्षी विहार, ठीक है। लाख बहोस पक्षी विहार राज्य का सबसे बड़ा पक्षी विहार है। और सबसे छोटा पक्षी विहार जो है पटना पक्षी विहार एटा का है, ठीक है। तो कुछ और पक्षी विहार है जैसे समसपुर पक्षी विहार, ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा गया है कई एग्जामों में। समसपुर पक्षी विहार कहाँ है? तो रायबरेली में है और इसका निर्माण जो है उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। समसपुर पक्षी विहार रायबरेली में उन्नीस सौ सत्तासी में। आगे है पार्वती अर्गा पक्षी विहार। पार्वती अर्गा पक्षी विहार दस दशमलव आठ पाँच वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और यह जो है गोंडा में है और इसका निर्माण जो है उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। तो ये ग्यारहों पक्षी विहार आपको समझ में आया होगा। देखिए, सो समझने और पढ़ने के लिए आपको याद करना पड़ेगा, इसे याद कर, करते रहिए क्योंकि इसका कोई ट्रिक नहीं है। जब आप ट्रिक से याद करेंगे तो आप कहीं ना कहीं भूल जाएंगे। <coughs> एक बार दो बार लिख करके याद कर लीजिए तो अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। तो इसी तरीके से आ, हमारे चैनल से जुड़ जाइए। उत्तर प्रदेश स्पेशल की वीडियो सीरीज यहाँ पे चल रही है और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों तक पहुँचाने के लिए इसे शेयर भी कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।